नमस्तकार दोस्तों विंदास एजुकेशन में आप लोगा स्वागत है मैं हूँ अरुन सैंग आज आप लोग के लिए लेकर आया हूँ अलफाबेट का रैंक जो की काफी जरूरी होता है कोई भी एक्जाम देजिए रिलवेसे से बैंकिंग में तो पोजिशन दोस्तों कोई ट्रिक नहीं दोस्तों एकदम जादूई आपका आइडिया है कॉंसेट दोस्तों आप इस वीडियो को ध्यान से देखिए दोस्तों उमीद करते हैं कि कोई आज के बाद नहीं लिखना परेगा और आप देखते ही देखते आप कुछ जहां देखेंग उसका रैंक आप इसे आप रैंक करते हैं एक दो तीन तो दयाएं से एक हो जाएगा यह दो हो जाएगा तो इसको बोलते हैं रैंक और दोस्तों कोई भी एकजाम दिजिए आप उसमें अलफाबेट का पुश्टन 5-6 ठो आपको मिलना ही मिलना है मिक्स करके आपको देता है जो रैंक पर ले दिखें एक से लेकर के आपको पांस्तर जो रैंक है वो जिनरली बच्चों लोग याद रहता है याद नहीं करना पड़ता है जैसे माल लेजे कि एक रैंक एक होता है बी का दो होता है तीन होता है आपका सी का डी का चार होता है एक होता है आपका पांस ठीक है इसके बाद वाय तो उसी तरह से आपका यहाद रहता है जरूद परता पहला देखिए आपका है देखिए हम ABCD systematic नहीं लिए दोस्तों जान बुझ करने लिए हैं क्योंकि आपको एक्जाम जब देते हैं तो कुछ सालों से आपका फेमस है यह आपका एक सीम है जिसका नाम है जीओ दोस्तों यह जीओ का सीम आपका काफी फेमस है दोस्तों 22 ध्यान दीजेगा हम लोग 22 अभी देख रहे हैं तो जीओ दोस्तों यह आई को हटा दीजिए और इसके बीच में equal का संबल लगा दीजिए ब काफी मज़दार है आपको इसी तरह से हम इसी तरह से सारा का आपको आइडिया बता रहे है कि कैसे आप बिना किसी ट्रिक का, किसी फर्मूले का बस आइडिया बेस्ट है, बस आइडिया अपने ले लिजिए, तो चलिए सुरू करते हैं आपका, तो जियो, ध्यान दिजियेंगा दोस्तों, जियो कतना हो गया, जियो 10, यानि J का रैंग हो गया 22 आपका, दसमा रैंग ह अवाभी यह ज़िए यहां पर हम eye's इसे लिखते हैं आई का m approve क्या लैंक्स को लुख सकते हैं मैं झालता हूँ यो दोस्तों की जैसे हम आईडिया जए आप किसी भी तरह से आइडिया निकाने जा रहे हैं बस आपिश इंतीजार किजे कुछ समय में आपको सारा क्लियर कर देंगे जितना जो देखा ज़ला आपको वोट पे तो आर आर माली लिमिट है माल लिजीए कि रानी की साधी 18 में और फूर रानी और रानी की साधी 18 में तो आर का राइंग हो गया दोस्तों र का रेंख हो गया आपको दुस्तों सबत आपको पता होना चाहिए तो आर के बाद आपका एस होता है तो यह आपका इस कितना रेंख हो जाएगा 19 अब शुच रहेंगे इसका कोई आडिया नहीं बताएं देखिए हमारा चुम्ण हर्त विल्टा है उसमें नाम है एक ours, ठीक है, Aries एक सराब आता है, मतलब R और S दोनों साथ साथ रहेगा, R pos polledny होगा, S बात में होगा, तो यह ठारा हो गया, तो यह कितना हो जाएगा, आप इस तरह से आप देखते हैं तो रोमन अंक में कितना दिखाए देता है 4 दिखाए देता है लेकिन अगर इसको आप मिला दिजेगा तो दिखाए देगा तो चार आपको होगा फिर 14 होगा और फिर क्या होगा आपका 24 होगा, बताइए इसमें से कौन सा रेंग, जो N का होगा, तो 2 का पाट है, बीच में रता है, तो 2 में कौन है, 14 हैा का 30 रेंग हो जाएगा 14, इसका रेंग कितना हो जाएगा, दोष्तो, N आपका Roman rank में ऐस tão रिखाता है, 4, तो 4 मतलब 14 हो गया, N का तो इस तरह से आप याद रख सकते हैं तो दोस्तों आपको हर एक आइडिया आपको हर एक आइडिया आपको विदियो में आप नहीं कोई बारे से आपना सकते हैं क्या चैया दोस्तों आइं यह लोग किसी को मैसेज करते है किसी भी तरह से चैकिंग करते हैं मालिग लिखता है मन कैसे लिखते हैं दोस्तो सौट में हम लोग लिखते हैं कैसे एम एन मन ठीक है ऐसे लिख देते हैं दोस्तो तो एम के बारे मैं ऐसे लिख दो मैं तेरा क्या मैं तेरा सौट में लिख दो मैं तेरा इंतिजार करूंगा अतलब एम का रेंख हो गया दोस्तो एम का रेंख हो जोंगा तो इन का rank हो गया आपका ते रा से यह को सारे का सरे को माइड में इसके चुठकाप सकते हैं दोस्तोह याद कर लाइजें और इक्जाम में जाएं कितना स्पीड मेंटर होता है कितना समय बचत होता है आपको पता चल जाएतों अभण यू के बारे में हम देखेंगे यू के बारे में तो एक होगा फस्ट में या 20 11 हो सकता है या तो एकीस हो सकता है जब हो गया था तो बताइए वका कितना हो जाएगा तो यह हो जाएगा आपको कितना एकीस हो जाएगा दोस्तों अब देखते हम लोग पी का, तो पी को आपको धोड़र single दिमारा यह idea कि क्या हो सकता है आप सूचिए कि इसका sort आप कैसे सोचते हैं दोस्तों हमने तो एसरे सोचा है कि पी को आप लट दीजिए तो यह ऐसे दिखाई देगा दोस्तों पी को जब ऐसे फिलट देंगे, तो आपको 6 दिखाई देगा, बताईए दोस्तो 6 मतलब क्या होगा, या 6 होगा, या 26 होगा, या 16 होगा, धोस्तो, तो आपको पता चलेगा कि बीच में है, तो p का rank हो जागा दोस्तो, 16, दोस्तो Q का क्या होगा, दोस्तो, total inc में एक ही है, जो cut करके हमको इस तरह से लिखा जाता है वो है 7 Q इस तरह से हम लोग कट के लिखते हैं ना ऐसे Q में आपको देखिए इस तरह का line आपको मिलता है इस तरह का 7 हो जाएगा दोस्तो 7 मतलब क्या होगा 7 होगा या तो 17 होगा 27 तो होता नहीं है 2 ही होता है क्या हो जाएगा दोस्तो 13 हो जाएगा अगर उलट के M को देखेंगे तो M को उल्टेंगे तो 3 हो जाएगा 3 मतलब क्या हो जाएगा ये आपका 13 हो जाएगा दोस्तो W को उसी तरह से अगर उलट के देखेंगे तो ये 3 ही दिखाए देगा तो तीन मतलब यह अंतिम में रहता है न दोस्तों यह डबलू कहां रहता है अंतिम में रहता है तो बताएए इसका क्या हो जाएगा तो तीन आपका होए मतलब तेज हो जाएगा क्योंकि तेरा तो होगा नहीं और तीन तो शुरू में होता है सी के लिए सो इसका रेंग क्या मैंशुआ करेंग तुप करव बारे हैं कौन नहीं जानता होगा आप कि आम क्विक हो गया दोस्तों अब एक के बारे में पताई किया थे और नहीं से लिखते हैं चार लिखते हैं दोस्तो अगर इसको आप हटा दीजे फोर को तो आप इसको देखिए कैसा दिखाई दे रहा है एक्स दिखाई दे रहा है और अगर इसको मिला दीजे तो ये चार दिखाई देगा मतलब 4 X x antimal में है तो यह क्या हो जागा दोश्तों चौबिस हो जाएगा इसका रहेंग कितना हो जागा दोश्तों 24 हो अब G पर आया है दोस्तो यह तो बहुत ही आप वो फेमस है यह G7 G7 संगठन का आप नाम सुने होगे तो G7 याद कि या दिलवाले का गाना आप सुने होंगे सातो जनम सातो जनम आया एज का ठीक है तो एज का क्या होगा दोस्तों डिजिटल घरी में डिजिटल घरी में हम लोग अगर एज ऐसे हम लोग लिखते हैं इस तरीके से और इसको इस तरह से ऐसे अगर मिला देते हैं डिजिटल घ तो एज का क्या हो जाएगा आपको एड हो जाएगा तो उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आया होगा अब आप सुचिये हम आपको बस एक सेकंड का भी टायम नहीं देंगे मतलब जैसे हम बोले आपको याद होना चाहिए बताइए दोस्तो एन का क्या होगा मैं तेरा मैं तेरा या इसको रटेंग तो तीन दिखाए देगा मतलब टेश होगया पकु अगर उल्टेंग तो चे दिखाए देगा दोस्तो शोला होगया दोस्तो राणी का साधिया ठारा में होगया दोस्तो । सब्सक्राइड मातलब entsprechend हो जूस्तो ग्यों मतलब क्यू को कार्ण इस तरह से आपको इसमें देखए लाएन एगे तो 7 दिखाए देता है दोस्तों यह 17 हो गया आई का देखेंगे आई असमान में लिखेंगे तो 9 होता है या आई 9 मतलब होता है दोस्तों 9 इस तरीके से यूँ का आप देखेंगे तो इनिट होता है इनिट मतलब 1 होता है दोस्तों यह की सो जाएगा तो आप किसी भी तरह का आप विना किसी फर्मुले का दोस्तो आप बताईए कि आपको कैसा लगा यह concept और आप बताई किसी तरह का कोई मिक्ष नहीं कियागाय है यह कोई फर्मुला नहीं लिया गया बस एक अएडिया है दोस्तो अगर किसी भी आलफा बीट का अगर बाई से दैंड आपको याद हो तो कुछ नहीं करना है दोस्तो दाइस से राइँ का तो आ आपको आ जाएगा दोस्तों दाए का रैंग दाए का रैंग जैसे दोस्तों माल लिजिए कि कितना होता है दोस्तों आपको किए 11 होता है के 11 होता है आपको कुछ नहीं करना है दाए से दाए से दाए से रैंग निकालना है आपको राइट से ठीक है राइट से निकालना है तो आपको कितना आ जाएगा तो ये आपका आ जाएगा 16 अ मैं लिए र का निकलना है तो रानी के साधी कितना में होता है 18 में अब इसका गटा दिजेगा तो आपको कितना आजाएगा नौ आजाएगा अगर दाएं से कांड करेंगे देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ नौ मां अस्थान पर कोन आ गया तो आरा गया दोस्तों दिखाए देगा है दाएं से तो इस तरीके से आपका दाएं का एुपॉर्टन था बाएं का रेंग अगर आपको याद है तो आपको दाएं का रेंग भी अराम से आप याद कर सकते हैं दोश्तों मैं इसका फिर बेडियो बहुत बनाने जा रहा हूं जिसमें आप देखेंगे विप्रित से पेर कैसे याद रहें रखेंगे या लिविट